यूट्यूब वीडियो पे बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहा है और व्हाट्सएप पे भी मैसेज किया जा रहा है। 63 सीसी अर्थ ऑगर या 68 CC earth auger mini power tiller का Clutch कैसे निकाले, कैसे खोले, किस तरह से खोलकर Clutch को बाहर निकालना है। देखिए ये Clutch डैमेज हो गया है, Clutch को खोलकर बाहर निकालना बहुत ही आसान है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Clutch को किस तरह से खोलकर बाहर निकालना है, कैसे फिट करना है। 10 नंबर का टी रेंच आपको लेना है। ये 10 नंबर का बोल्ट लगा हुआ है Clutch में। अगर आप ऐसे Clutch खोलेंगे तो Clutch घूमता रहेगा बट खुलेगा नहीं। इसके लिए आपको पिस्टन को लॉक करना पड़ेगा। टॉप कवर में दो एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। दोनों एलेंकी बोल्ट को खोलकर आप बाहर निकालिए और कवर बाहर आ जाएगा। कवर खुल चुका है। अब आपको खोलकर बाहर निकालना है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग खोलने के लिए आपको प्लग रेंच चाहिए। हर मशीन के साथ में प्लग रेंच मिलता है। जब आप नया मशीन खरीदते हैं तो आपको साथ में मिलता है प्लग रेंच। प्लग रेंच की मदद से आप स्पार्क प्लग को बहुत ही आसानी से खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। देखना है आपको यहाँ पर पिस्टन नीचे होना चाहिए। पिस्टन नीचे नहीं है तो पिस्टन को नीचे कर लीजिए Clutch को घुमाकर या स्टार्टर को खींचकर। पिस्टन को लॉक करने के लिए हमें डालना होगा सिलेंडर में रस्सी। आप स्टार्टर रोप डाल सकते हैं या कोई मजबूत रस्सी डालकर पिस्टन को लॉक कर लीजिए। पिस्टन को लॉक करने के बाद आपको इस बोल्ट को खोलना है। 10 नंबर का बोल्ट अब बहुत आसानी से खुल जाएगा। देखिए टी रेंच की मदद से आप बोल्ट को बहुत ही आसानी से खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। और इसके साथ में एक वॉशर भी रहता है। देखिए दोस्तों ये वॉशर आपको लगाना है। जब आप नया Clutch फिट करेंगे तो आपको देखकर वॉशर को ज़रूर फिट कीजिएगा। ओनली Clutch को आपको पकड़ना है, इस तरह से पकड़कर ऊपर उठा कर रखना है। ओनली Clutch को पकड़कर ऊपर उठा कर रखना है आपको। देखिए कई लोगों का क्रैंक कैस डैमेज क्यों होता है, ख़राब क्यों होता है, टूटता क्यों है, इस तरह से वो Clutch को बाहर निकालना चाहते हैं। इस तरह से Clutch को अगर बाहर निकालेंगे आप तो नहीं निकलेगा दोस्तों। Clutch को ऊपर उठा करके रखना पड़ेगा और बोल्ट को दोबारा से लगाना है। Clutch का गुना है जहाँ पर बोल्ट लगता है वहाँ पर आपको इस तरह से पेट्रोल या मोबिल डालना है। पेट्रोल या मोबिल डालकर आप इस तरह से बोल्ट को टाइट कीजिए, बट फुल टाइट नहीं करना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, बोल्ट को फुल टाइट नहीं करना है, थोड़ा लूज़ रहेगा दोस्तों। बोल्ट को फुल टाइट नहीं करना है। बोल्ट के ऊपर आपको हैमर से या एक रॉड लेकर आपको इस तरह से ठोकना है और Clutch को ऊपर उठा कर रखना है। Clutch को पकड़कर ऊपर उठा कर रखना है दोस्तों। Clutch को पकड़कर ऊपर उठा कर रखिएगा और ऊपर से रॉड लगाकर हैमर से ठोकेगा ना, बोल्ट पर ठोकना है दोस्तों। यह रॉड पतला है, हल्का है। आपके पास अगर बेना है तो आप उससे खोल सकते हैं। बोल्ट को हम दोबारा से खोलेंगे और ऑयल डालेंगे। ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी ऑयल जो आप बाइक में डालते हैं, ये देखिए इस ऑयल को आप थोड़ा सा यहाँ पर डाल दीजिए गुना में। यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए। ऑयल डालने के बाद बोल्ट को आपको फिर से लगाना है। ध्यान दीजिएगा बोल्ट आपको फुल टाइट नहीं करना है। बोल्ट 3-4 गुना लूज़ रहेगा, थोड़ा लूज़ रहेगा। देखिए गोटी का जो हैंडल होता है ना, इस तरह का हैंडल लेकर या मोटा रॉड लेकर आप ठोकिएगा, बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाएगा। मोटा रॉड या हैंडल लेकर आप हैमर से ठोकिए, Clutch को ऊपर उठा कर रखिए।
छोड़ दीजिए, हो गया।
हो गया, निकल गया।
देखिए दोस्तों, Clutch लूज़ हो चुका है, ढीला हो चुका है, देख पा रहे हैं आप, Clutch ढीला हो गया है। अब हम बोल्ट को खोलकर बाहर निकालेंगे और Clutch बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। देखिए Clutch निकल चुका है। आप इस तरह से Clutch को बहुत ही आसानी से खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। देखिए अब मैं फिट कर रहा हूँ न्यू Clutch. न्यू Clutch आपको इस तरह से लगाना है। लगाने के बाद वॉशर के साथ बोल्ट को टाइट करना है। वॉशर आप ज़रूर लगाइएगा दोस्तों, वॉशर अगर लगा हुआ है तो देख कर लगाइएगा। ये देखिए, ये वॉशर आपको बोल्ट के साथ में लगाना है। क्या आप इस मशीन का स्पेयर पार्ट्स घर बैठे ही खरीदना चाहते हैं, जैसे कि carburettor, spark plug, fuel pipe, clutch, cylinder assembly, सभी स्पेयर पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल है। अभी ऑर्डर कीजिए, मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा कुरियर द्वारा स्पेयर पार्ट्स। अभी कॉल कीजिए और ऑर्डर कीजिए। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।